हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का Toppers Prime Channel में। इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे ईवीएस के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो प्रीवियस एग्जाम में पूछे गए हैं। ठीक है, इसमें जो है 300 प्लस क्वेश्चंस हैं, तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए फर्स्ट है हमारे पास, श्री सुंदरलाल बहुगुणा जी संबंधित हैं चिपको आंदोलन से। ठीक है, सुंदरलाल बहुगुणा जी किससे रिलेटेड हैं? वो हैं चिपको आंदोलन से रिलेटेड। ठीक, अगला देखिए, यूनेप का मुख्यालय स्थित है। यूनेप का मुख्यालय कहाँ पर है? ये है वॉशिंगटन डीसी में। वातावरण में ऑक्सीजन का प्रतिशत है, या फिर ये पूछ सकते हैं कि ताज़ा वायु में ऑक्सीजन की मात्रा होती है, तो वातावरण में ऑक्सीजन का या वायुमंडल में ऑक्सीजन की मात्रा कितनी होती है? 21%। 78% क्या होता है? नाइट्रोजन होता है। ठीक, अगला देखिए, एक अकार्बनिक अवयव है। यहाँ पे जो अकार्बनिक अवयव है वो है नाइट्रोजन। ठीक, अगला देखिए, भारत में पर्यावरण के चिपको आंदोलन के सूत्रधार हैं या चिपको आंदोलन के प्रणेता हैं। तो अभी पढ़ा हमने चिपको आंदोलन के सूत्रधार कौन है? सुंदरलाल बहुगुणा। नेक्स्ट देखिए, पृथ्वी सम्मेलन उन्नीस सौ बानवे कहाँ तथा किस शहर में हुआ? उन्नीस सौ बानवे में जो पृथ्वी सम्मेलन हुआ था वो हुआ था रियो डी जेनेरियो, ब्राजील में। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, वातावरण की वह तह जिसमें हम सांस लेते हैं क्या कहलाती है? ठीक है, तो जिसमें हम सांस ले पा रहे हैं वो क्या है? क्षोभ मंडल। सबसे निचली सतह जो है पृथ्वी, पृथ्वी के पास जो, वो है क्षोभ मंडल। इंदिरा गांधी नहर परियोजना किस राज्य में है? इंदिरा गांधी नहर परियोजना है राजस्थान में। संपूर्ण जल मंडल का कितने प्रतिशत भाग हिमटोपियों, हिमखंडों तथा हिमनदों के रूप में है? तो आंसर होगा सतहत्तर पॉइंट तेईस प्रतिशत भाग। निम्न में से अधात्विक खनिज है, तो अधात्विक खनिज है अभ्रक। राजस्थान का प्रांतीय वृक्ष कौन सा है? खेजड़ी है। इकोलॉजी शब्द दिया गया था, इकोलॉजी शब्द दिया गया था रेटर के द्वारा। नेक्स्ट देखिए, स्थल मंडल, वायुमंडल तथा जल मंडल किसके अध्ययन का क्षेत्र है? ठीक है, तो तीनों के बारे में हम किसमें पढ़ते हैं? पर्यावरण अध्ययन में। प्रत्येक वर्ष विश्व पर्यावरण दिवस मनाया जाता है, तो प्रत्येक वर्ष विश्व पर्यावरण दिवस मनाया जाता है 5 जून को। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछ सकते हैं डेट से रिलेटेड एक क्वेश्चन। मृदा का एक स्थान से दूसरे स्थान को स्थानांतरित होना क्या कहलाता है? इसे क्या कहा जाता है? अपरदन। कौन सा संसाधन नवीकरणीय है? कोयला, केरोसिन, जैव भार या पेट्रोल? तो इसमें जो नवीकरणीय संसाधन है वो है जैव भार। ठीक है, निम्न में से कौन सा पारंपरिक ऊर्जा का स्रोत नहीं है? ठीक है, इसमें जो पारंपरिक ऊर्जा का स्रोत नहीं है वो है विद्युत। सूर्य, जल और पवन क्या है? ये पारंपरिक ऊर्जा के स्रोत हैं।
वनों के विनाश से क्या होता है? पृथ्वी गर्माती है, वर्षा घटती है और साथ ही मृदा अपरदन होता है। राजस्थान में स्थित रेगिस्तान का नाम क्या है? तो राजस्थान में जो रेगिस्तान है उसका नाम है थार। वर्मी कंपोस्ट द्वारा खाद तैयार किसके द्वारा की जाती है? तो वर्मी कंपोस्ट खाद तैयार की जाती है केचुओं के द्वारा। देखिए ये सारे क्वेश्चन वही हैं जो हमने NCERT ज्योग्राफी की है एट्थ क्लास की, आ, नहीं सॉरी सिक्स सेवन्थ एट तीनों ही क्लासों की NCERT जो की है उसी में से हैं ये सारे क्वेश्चन, ठीक है। और उसी में से आपका ईवीएस का पेपर भी आएगा HTET का। अगला देखिए, निम्न में से कौन सा प्राकृतिक संसाधन है? तो प्राकृतिक संसाधन यहाँ पर है सौर ऊर्जा। निम्न में से कौन सा ऊर्जा का बड़ा स्रोत है परंतु कभी पर्यावरण प्रदूषित नहीं करता? तो आंसर है सूर्य की किरणें है, सूर्य का ऊर्जा का सबसे बड़ा स्रोत और वो कभी पर्यावरण को प्रदूषित भी नहीं करता, ठीक है। मृदा अपरदन किसके द्वारा होता है? मृदा अपरदन चक्रवात, जल और हवा तीनों के द्वारा होता है। तो आंसर है ये सभी। तालाब उदाहरण है लोटिक पारिस्थितिक तंत्र या लेंटिक पारिस्थितिक तंत्र? तो तालाब किसका उदाहरण है? लेंटिक पारिस्थितिक तंत्र। थार का रेगिस्तान स्थित है, थार का रेगिस्तान भारत और पाकिस्तान में। एक इकोसिस्टम यानी कि पारिस्थितिक तंत्र में ऊर्जा का पिरामिड सदैव कैसा होता है? तो पारिस्थितिक तंत्र में ऊर्जा का पिरामिड होता है ऊर्ध्वाधर। ओके। सूर्य के पराबैंगनी विकिरण की प्रतिक्रिया के कारण निर्माण होता है। तो सूर्य के पराबैंगनी विकिरण की प्रतिक्रिया के कारण किसका निर्माण होता है? ओजोन का। पोंड उदाहरण है, पोंड किसका उदाहरण है? लेरिक इकोसिस्टम का। यदि दुनिया के समस्त पौधे समाप्त हो जाए तो सभी जंतु में किसकी कमी से नहीं बचेंगे? तो आंसर है ऑक्सीजन। ठीक है। एक पारिस्थितिक तंत्र में प्रकाश संश्लेषित हरे पादप क्या हैं? तो पादप क्या होते हैं? उत्पादक का काम करते हैं, तो आंसर होगा उत्पादक। खाद्य श्रृंखला के आधार पर जीवधारी होते हैं, तो आंसर है प्रकाश संश्लेषी पौधे। यूनाइटेड नेशन के पर्यावरण व विकास पर अंतरराष्ट्रीय संगोष्ठी उन्नीस सौ बानवे में किस जगह पर हुई थी? ये वही पृथ्वी सम्मेलन से रिलेटेड है, तो रियो डी जेनेरो में। खाद्य फसलों से कौन सी क्रांति जुड़ी है? तो खाद्य फसलों से जो क्रांति रिलेटेड है वो है हरित क्रांति। निम्न में से कौन सा रेडियोधर्मी पदार्थ है? तो इसमें रेडियोधर्मी पदार्थ है यूरेनियम। ठीक है। सूर्य से ऊर्जा प्राप्त कर पौधे जिस प्रक्रिया से भोजन बनाते हैं उसे क्या कहा जाता है? प्रकाश संश्लेषण कहते हैं उसे। भारत में कितने मेगा डाइवर्सिटी केंद्र हैं? तो भारत में बारह मेगा डाइवर्सिटी केंद्र हैं। राजस्थान के राज्य पुष्प का नाम है रोहिड़ा। समोग सम्मिश्रण है, ये क्वेश्चन आया था अभी HTET में, प्रीवियस HTET हुआ तो जो उसमें समोग किसका मिश्रण है? धुएं एवं कोहरे का।
आनुवांशिक जैव विविधता निम्न में विभिन्नता है, तो आंसर है एक ही प्रजाति के जीवों में। पीलिया रोग किससे होता है? जल प्रदूषण से होता है। प्रदूषित जल से होने वाले रोग देखिए, पीलिया, पेचिस, टाइफाइड, ये किससे होते हैं? प्रदूषित जल से। भूमि प्रदूषण का कारण नहीं है पॉलीथीन, औद्योगिक अपशिष्ट और खनन। तो इसमें से भूमि प्रदूषण का जो कारण है वो वृक्षारोपण, वृक्ष लगाना जो है भूमि प्रदूषण का कारण नहीं है, तो आंसर है वृक्षारोपण। हरित गृह प्रभाव के लिए उत्तरदायी गैसें कौन कौन सी होती हैं? कार्बन डाइऑक्साइड, क्लोरोफ्लोरोकार्बन और नाइट्रस ऑक्साइड तीनों ही होती हैं। ध्वनि का स्तर किससे मापा जाता है? डीबी से, डेसिबल से, ठीक है। तापीय प्रदूषण किससे होता है? तापीय प्रदूषण होता है उष्मा से। ओजोन अपघटन किससे संबंधित है? मतलब कौन से उसमें होता है ये? स्ट्रेटोस्फीयर यानी कि समताप मंडल में। अम्लीय वर्षा होती है एसओ व एनओ के कारण, ठीक है। ताजमहल पर कुप्रभाव पड़ रहा है किसका? मथुरा में तेल शोधक कारखाने द्वारा वायु प्रदूषण से। पर्यावरण संरक्षण कानून यानी कि ईपीए लागू हुआ 1986 में। वन्य जीव सप्ताह प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? ये मनाया जाता है 1 से 7 अक्टूबर को। वन्य जीव नियम भारत में कब लागू किया गया? 1986 में लागू किया गया था। काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान किसके लिए प्रसिद्ध है? तो ये एक सींग वाले गेंडे के लिए प्रसिद्ध, और ये कहाँ पर है? ये असम में है, ठीक है। वन्य जीव संरक्षण कानून लागू हुआ था 1972 में। नदियों में तापीय प्रदूषण सामान्यतः निम्न से होता है। नदियों में तापीय प्रदूषण किससे होता है? ग्लोबल वार्मिंग से। निम्न गैसों में से कौन सी ग्रीन हाउस गैस है? तो इसमें से ग्रीन हाउस गैस कौन सी है? Chlorofluorocarbon, carbon dioxide, nitrous oxide, ये होती है ग्रीन हाउस गैसें। तो यहाँ पे आंसर होगा क्लोरोफ्लोरोकार्बन। निम्न में से कौन सा प्रदूषक तापीय प्रदूषण के लिए उत्तरदायी है? तो अभी पढ़ा था हमने, उष्मा जो है वो तापीय प्रदूषण के लिए उत्तरदायी है। कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर है? तो जिम कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान जो है उत्तरांचल में है और ये सबसे पहला राष्ट्रीय उद्यान है जो 1936 में बना था, ठीक है। केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर है? तो केवलादेव है भरतपुर में, ठीक है, राजस्थान में है। ग्रीन हाउस प्रभाव हो रहा है, ग्रीन हाउस प्रभाव किसके कारण हो रहा है? इंफ्रारेड किरणों के कारण। मिनी माता प्रदूषण जनित एक बीमारी है जो फैलती है मछली पकड़ने वाले पानी में औद्योगिक अपशिष्ट मरकरी के पहुंच जाने से। पृथ्वी का कितना क्षेत्रफल जल से ढका है? तो 71% भाग पर पृथ्वी के जल है। नवीनीकरण प्राकृतिक संसाधन का उदाहरण है तो वो है जल।
निम्न में से कौन सा ऊर्जा स्रोत परंपरागत नहीं है? तो ऊर्जा स्रोत जो परंपरागत नहीं है वो है नाभिकीय ऊर्जा। एल्पाइन घास कहाँ पाई जाती है? एल्पाइन घास पाई जाती है ऊंचे पर्वतों पर। निम्नलिखित में से कौन सा अपना राज्य पक्षी है? तो अपना राज्य पक्षी है जो वो है गोडावन। जल प्रदूषण नियंत्रण कानून लागू हुआ था, तो जल प्रदूषण नियंत्रण कानून लागू हुआ था 1974 में। पीने वाले पानी में फ्लोराइड की मात्रा कितनी चाहिए? 1.5 मिलीग्राम पर लीटर। ठीक है, ये क्वेश्चन भी पूछा गया था, HTET के प्रीवियस एग्जाम में पूछा गया ये। टिहरी बांध का विरोध करने वाले पर्यावरणविद का नाम क्या था? श्री सुंदरलाल बहुगुणा। श्री राजेंद्र सिंह को सन 2000 में किस पुरस्कार से सम्मानित किया गया था? मैग्सेसे पुरस्कार। भोपाल गैस त्रासदी के पीछे प्रदूषक गैस कौन सी थी, किसकी वजह से हुआ था? मिथाइल आइसोसाइनाइड की वजह से जो भोपाल गैस त्रासदी हुई थी। इंपॉर्टेंट है, पूछ सकते हैं ये। निम्न में से कौन सा प्राकृतिक परितंत्र है? प्राकृतिक परितंत्र बांध, जल जीव कुंड या खेत। ये देखिए तीनों ही क्या हैं, कृत्रिम कृत्रिम परितंत्र मीन्स जो मानव के द्वारा बनाए जाती हैं। तो इसमें आंसर होगा इनमें से कोई नहीं। ठीक है, वन होता है या फिर तालाब होते हैं, ये होते हैं आप प्राकृतिक तंत्र। तो यहाँ पे आंसर आएगा इनमें से कोई नहीं। सबसे बड़ा पारितंत्र है, सबसे बड़ा पारितंत्र है यहाँ पे सागर। पर्यावरणीय जागरूकता पैदा की जा सकती है कार्यशालाओं से, विज्ञापनों से और शिक्षा से। तो आंसर होगा ये सभी से। किस शहर का संबंध मिसाइल आइसोसाइन सॉरी मिथाइल आइसोसाइनाइड त्रासदी से है? तो वो है भोपाल का। पेट्रोक्रॉप पादपों का मुख्य उत्पाद होता है तेल। बंद कमरे में ईंधन जलाने पर कौन सी गैस मृत्यु का कारण बनती है? तो वो है सीओ। ठीक है, ठीक है, तो सीओ गैस जो है बंद कमरे में ईंधन जलाने पर गैस मृत्यु का कारण बनती है। सीओ मीन्स कार्बन मोनोऑक्साइड। ठीक है, लिम्नोलॉजी किसका अध्ययन है? लिम्नोलॉजी अध्ययन है स्वच्छ जल पारिस्थितिकी का। मृदा नमी को मापने का यंत्र कौन सा है? साइक्रोमीटर। वायुमंडल में CO2 की सांद्रता होती है 30 ppm। मृदा में CO2 की सांद्रता वायुमंडल की अपेक्षा कैसी होती है? अधिक होती है। उर्वर मृदा की पीएच कितनी होती है? 6 से 7 होती है। जैविक पदार्थ जो अभी-अभी जमीन पर गिरा हो क्या कहलाता है? कूड़ा करकट। भारत में पारिस्थितिक अध्ययन किसने प्रारंभ किया था? तो ये किया था ड्यूजी सॉरी ड्यूड जियोन ने शुरू किया था भारत में। किसी इकाई क्षेत्र के समस्त पादप व जंतु समुदायों तथा उनके वातावरण के संबंधों के अध्ययन को क्या कहा जाता है? जैव पारिस्थितिकी। ऐसा संबंध जिसमें एक जाति को लाभ किंतु दूसरी को नुकसान नहीं होता क्या कहलाता है ये? सहभोजिता।
कवक मूल उदाहरण है, कवक किसका उदाहरण है? सहो, सहोपकारिता का। मैब का पूरा नाम क्या है? मैब होता है मैन एंड बायोस्फीयर। पर्यावरण अध्ययन का क्षेत्र है, पर्यावरण अध्ययन का क्षेत्र इसमें से कौन सा है? वायुमंडल। भूकंप किसके द्वारा मापा जाता है? सिस्मोग्राफ। आयोडीन की कमी से कौन सा रोग होता है? घेंगा होता है। तो आंसर होगा इनमें से कोई नहीं। ठीक है, रतौंधी किससे होता है? विटामिन ए की कमी से होता है ये। मृदा के किस संस्तरण में ह्यूमस पाई जाती है? तो ह्यूमस पाई जाती है बीस स्तर पर। पारिस्थितिक तंत्र में तत्वों का चक्रण क्या कहलाता है? तत्वों का चक्रण कहलाता है जैव भू रासायनिक चक्र। पृथ्वी का कितने क्षेत्रफल जल से ढुका है? तो 70 या 71%, तो आंसर यही होगा। मृदा में पादपों के लिए NO2 का मुख्य स्रोत क्या है? नाइट्रेट। ठीक है, वह यंत्र जो वायु की गति मापने का कार्य करता है, दलदली पादप। नहीं, एक मिनट, ये इसका ऑप्शंस गलत है। आ, इसका जो आंसर होगा वो एनीमोमीटर। ठीक है, एनीमोमीटर जो है यंत्र है जो वायु की गति को मापने का कार्य करता है। यहाँ पे ऑप्शंस गलत है। ठीक है, तो याद रखिए एनीमोमीटर वायु की गति को मापने का काम करता है। कार्य की शुष्कता सहन करने वाले पादप हैं दलदली पादप। उड़ीसा की लाल मृदा में किसकी मात्रा अधिक होती है? तो उड़ीसा की लाल मात्रा में जो है एफ ई की मात्रा जो होती है वो अधिक होती है। यदि पृथ्वी से सभी हरे पादप समाप्त हो जाए तो कौन मर जाएगा? अगर सारे हरे पादप समाप्त हो जाएंगे तो सभी शाकाहारी जो हैं वो क्या हो जाएंगे? हाँ, मर जाएंगे। ठीक है, निम्न में से कौन सा क्रम खाद्य श्रृंखला के अनुरूप सही है? देखिए खाद्य श्रृंखला के अनुरूप जो सही है वो है घास, भैंस, हिरन और सांप। ठीक है, वन महोत्सव किसने प्रारंभ किया था? वन महोत्सव प्रारंभ किया था के एम मुंशी ने। साइलेंट वैली किस राज्य में स्थित है? तो साइलेंट वैली है केरल में। किस किस क्रियता से एन एच थ्री नाइट्रेट में बदलती है? तो एन एच थ्री नाइट्रेट में बदलती है नाइट्रिकारी जीवाणु से। मोटर गाड़ियों से निकलने वाला प्रमुख मुख्य वायु प्रदूषक है पैन। मानव जाति के लिए सबसे घातक प्रदूषण कौन सा है? नाभिकीय प्रदूषण जो है वो सबसे घातक प्रदूषण है मानव के लिए। किसी खाद्य श्रृंखला में शाकाहारी को क्या होते हैं? प्राथमिक उपभोक्ता होते हैं शाकाहारी। बीओडी का पूरा नाम क्या है? जैविक ओटू मांग।
कौन नवीकरणीय ऊर्जा का सबसे अच्छा स्रोत है? तो नवीकरणीय ऊर्जा का सबसे अच्छा स्रोत है पेड़। अप्रत खाद्य श्रृंखला कहाँ से प्रारंभ होती है? तो खाद्य श्रृंखला प्रारंभ होती है मृत कार्बनिक पदार्थ से, ठीक है। इसने यहाँ पे पूछे अप्रत खाद्य श्रृंखला, अगर सिर्फ खाद्य श्रृंखला होती तो वो शुरू होती है हरे पादप से, लेकिन यहाँ पे है अप्रत खाद्य श्रृंखला तो ये होती है मृत कार्बनिक पदार्थ से। पोषक स्तर किससे बनते हैं? खाद्य श्रृंखला से संबंधित जीवों से। पृथ्वी सतह से वायुमंडल कितनी ऊंचाई तक है? तो वायुमंडल है 20 किलोमीटर तक। कांग्रेस घास कौन सा अम्ल उत्पादित करता है जो अन्य पादपों की वृद्धि को रोकता है? वह है, ठीक है। तो जो कांग्रेसी घास होता है, हाँ, कांग्रेस घास बोलते हैं जिसे, वो होती है ट्रां, उसमें होता है ट्रांससिनेमिक अम्ल, जो अन्य पौधे जो होते हैं उनकी वृद्धि को रोक देता है, उन्हें बढ़ने नहीं देता है। भारतीय पारिस्थितिक विज्ञान के पिता कौन है? आर मिश्रा। कौन ऊर्जा का अच्छा स्रोत है लेकिन प्रदूषण नहीं फैलाता? तो सौर ऊर्जा जो है अच्छा स्रोत है और ना ही प्रदूषण फैलाता है। जल प्रदूषण का मुख्य कारण कौन सा है? तो वो है उद्योग का कचरा। प्रदूषक जो मोटर कार उत्सर्जित करती है जिससे मस्तिष्क रोग उत्पन्न होते हैं वह है सीसा। मलमूत्र प्रदूषण का जैविक उपचार किसकी सहायता से होता है? तो ये होता है शैवाल के द्वारा। निम्न में से कौन वायुमंडलीय प्रदूषण नहीं फैलाता है? तो वायुमंडल प्रदूषण जो नहीं फैलाता वो है हाइड्रोजन H2। Bharat में उष्णकटिबंधीय वन कहाँ पर हैं? तो ये है केरल में। पानी किस प्रकार का संसाधन है? पानी जो है वो नवीकरणीय है, ठीक है। ओजोन परत किसके कचरे से प्रभावित हो रही है? तो ओजोन परत supersonic jet, factory, motor car, इन सभी से ही प्रभावित हो रही है। पादप वृद्धि के लिए सबसे अच्छी मृदा कौन सी है? कि पौधे अच्छे से बढ़े इसके लिए सबसे अच्छी मृदा है दोमट मृदा। यदि जैवमंडल से CO2 हटा दी जाए तो कौन से जीव पर सर्वप्रथम नकारात्मक प्रभाव पड़ेगा? तो अगर CO2 हटा देंगे तो सबसे ज्यादा प्रभाव पड़ेगा उत्पादक यानी कि पौधों पर, पादप पर, ठीक है। तो आंसर आएगा उत्पादक। मनुष्य व अन्य जीव रहते हैं, कहाँ पर रहते हैं? क्षोभमंडल में रहते हैं। पर ऑक्सी एसिटिल नाइट्रेट यानी कि पेन क्या करती है? ये प्रकाश संश्लेषण घटाती है। सामाजिक वानिकी का उद्देश्य क्या है? ईंधन, लकड़ी व चारे की पूर्ति, बंजर भूमि का उपयोग करना और पारिस्थितिक साम्य उत्पन्न करना। खाद्य श्रृंखला जो हरे पादपों से प्रारंभ होकर शाकाहारी से होते हुए मांसाहारियों पर समाप्त होती है क्या कहलाती है? तो उसे कहते हैं हरे पादपों से शुरू होती है और फिर शाकाहारी से और मांसाहारियों पर समाप्त होती है, तो ये होती है चरण खाद्य श्रृंखला। ओके, चिपको आंदोलन किससे रिलेटेड है? ये है पादप संरक्षण से। चिपको आंदोलन कहाँ प्रारंभ किया गया था? ये उत्तरांचल के टिहरी गढ़वाल से प्रारंभ हुआ था। प्रक्रिया जिसमें मृदा की ऊपरी परत खो जाती है इसे क्या कहते हैं? ये कहलाता है मृदा अपरदन।
नेक्स्ट देखिए, संस्था जो संकटग्रस्त जातियों के अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर व्यापार को रोकती है कौन सी है? वो साइट्स। ठीक है, निम्न में से कौन वायुमंडलीय शुद्धता के प्रतीक हैं? तो लाइकेन जो है वो वायुमंडलीय शुद्धता का प्रतीक है। विश्व पृथ्वी दिवस इंपॉर्टेंट है, विश्व पृथ्वी दिवस मनाया जाता है 22 अप्रैल को। पारिस्थितिक तंत्र में अपघटक होते हैं, पारिस्थितिक तंत्र में अपघटक कौन से होते हैं? जीवाणु व कवक। वह पिरामिड जो किसी भी स्थायी पारिस्थितिक तंत्र का उल्टा हो सकता है वह पिरामिड होता है ऊर्जा का। ठीक है, फसलों के चक्रण से क्या बढ़ता है? फसलों के चक्रण से बढ़ती है मृदा की उर्वरता। निम्न में से कौन प्रकृति के सफाई कर्मी है? तो वो है अपघटक यानी कि जीवाणु और कवक। ठीक है, अब ये भी याद रखिए, उपभोक्ता अपघटक होती हैं जीवाणु और कवक, उपभोक्ता होती हैं जीव जंतु और उत्पादक कौन होती है? पादप होते हैं। किस पारिस्थितिक तंत्र में जैव विविधता बहुत कम होती है? देखिए सबसे ज्यादा जैव विविधता होती है उष्णकटिबंधीय वनों में, उष्णकटिबंधीय वर्षा वन या सदाबहार जो वन होती है उनमें, और सबसे कम जो होती है वो होती है टुंड्रा में। ठीक है, आ, पिछली बार पूछा गया था जैव विविधता ज्यादा किसमें होती है, तो कम भी याद रखिए, कम होती है टुंड्रा में और ज्यादा होती है उष्णकटिबंधीय वनों में। ओजोन छिद्र का निर्माण अधिकतम किसके ऊपर है? तो ये है अंटार्कटिका के ऊपर। पारिस्थितिक तंत्र में हरे पादपों का पोषक स्तर क्या कहलाता है? तो वो है पहला स्तर। ठीक है, श्वसन मूल जिन पादपों में मिलती है वे किन क्षेत्रों में पाए जाते हैं? दलदली स्थल में। वे जीव जो मृत कार्बनिक पदार्थों पर निर्भर निर्भर रहते हैं वो क्या है? मृतोपजीवी कहा जाता है उसे। पारिस्थितिक पिरामिड की संकल्पना किसने दी थी? ये दी थी एल्टन ने। सामान्य बोलचाल में ध्वनि की तीव्रता कितनी होती है? 30 से 60 डेसिबल। NO3 का N2 में परिवर्तन क्या कहलाता है? ये इसे कहा जाता है विनाइट्रीकरण। चरण पशुओं से उस क्षेत्र को संभावित लाभ है। उत्सर्जित पदार्थों को क्षेत्र में छोड़ना। यू टू थर्टी एट कौन सी किरणें छोड़ता है? तो आंसर होगा कोई भी नहीं। लवण मृदोभिद पादप होते हैं, इनमें से कोई भी नहीं। ठीक है, स्त्रीकरण पाया जाता है, स्त्रीकरण कहाँ पर पाया जाता है? उष्णकटिबंधीय वनों में। एक पोषक स्तर से दूसरे में कितनी ऊर्जा का स्थानांतरण होता है? तो आंसर होगा दस प्रतिशत। जब मृदा कणों का आकार 0.002 से 0.02 एमई के बीच हो तो क्या कहलाती है? तो इसे कहा जाता है सिल्ट। वनों की ऊंचाई किससे मापी जाती है? अल्टीमीटर से। आने वाले वर्षों में त्वचा रोग अधिक दिखाई देंगे, जिसका कारण क्या है? ओजोन परत के नुकसान से जो है त्वचा रोग ज्यादा दिखाई देंगे। नाइट्रोजन चक्र में N2 स्थिरीकरण जीवाणु क्या करते हैं? NH2 को N3 में बदल देते हैं, NO3 में। एक ही जाति के सदस्यों के समूह जो एक स्थान पर मिलते हैं क्या कहलाते हैं?
नहीं, ये जनसंख्या नहीं होना चाहिए इसका आंसर, इसे छोड़ दीजिए। ठीक, एनबीआरआई कहाँ स्थित है? एनबीआरआई कहाँ पर है? ये लखनऊ में है। पर्यावरण का जैविक घटक है, पर्यावरण का जैविक घटक कौन सा है? पादप। प्राकृतिक संसाधनों के संरक्षण से तात्पर्य है प्राकृतिक संसाधन का रक्षण व प्रबंधीकरण करना। नाभिकीय ऊर्जा संयंत्र राजस्थान में कहाँ पर है? तो नाभिकीय ऊर्जा संयंत्र राजस्थान में है, रावत भाटा में। खाद्य श्रृंखला बताती है ऊर्जा प्रवाह। खाद्य जाल में ऊर्जा प्रवाह कैसा होता है? एक दिशीय होता है, एक ही दिशा में होता है ये। पारिस्थितिकीय तंत्र के प्रमुख घटक कौन से हैं? जैविक व अजैविक। कौन सा अकार्बनिक घटक है? तो नाइट्रोजन जो है वो अकार्बनिक घटक है। डब्ल्यू डब्ल्यू एफ का पूरा नाम क्या है? तो वो है वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ फंड। ठीक है। पारिस्थितिकीय स्तूप की संकल्पना किसने दी थी? आ, स्तूप हो या पिरामिड हो, ये दी थी एल्टन ने। ओके। ओजोन गैस वायुमंडल की किस परत में पाई जाती है? तो समताप मंडल में पाई जाती है। अम्ल वर्षा जल में किसके मिलने के कारण से है? तो आंसर होगा सल्फर व नाइट्रोजन के ऑक्साइड के। संपोषण है शैवाल वृद्धि व जल में O2 की कमी। हानिकारक पराबैंगनी किरणों से पृथ्वी की रक्षा करने वाली गैस कौन सी है? ओजोन गैस करती है। रिक्टर स्केल द्वारा किसकी तीव्रता मापी जाती है? तो भूकंप की। कैल्सीफ्यूज वे पादप हैं जो उगते हैं निम्न सीए मृदा में। पारिस्थितिकीय तंत्र प्राय होता है, पारिस्थितिक तंत्र कैसा होता है? खुला तंत्र होता है। प्रकृति में पाया जाने वाला कठोरतम तत्व कौन सा है? तो जो सबसे कठोर तत्व है वो है हीरा। कौन सा प्राणी किसान का दोस्त कहलाता है? तो केचुए को जो है किसान का दोस्त कहा जाता है। ठीक है, हाँ, केचुआ किसका निर्माण करता है? वर्मी कंपोस्ट का। वह विशिष्ट पर्यावरण जिसमें कोई जीव रहता है क्या कहलाता है? प्राकृतिक वास। सही खाद्य श्रृंखला देखिए, कीट, मेंढक और सांप, ये जो है आ, सही श्रृंखला है यहाँ पे, खाद्य श्रृंखला। पर्यावरण विज्ञान की पढ़ाई जरूरी है क्योंकि यह पर्यावरण के बारे में जागृत करता है। गिर राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर है? तो गिर जो है वो है गुजरात में। वायु प्रदूषण के मुख्य स्रोत देखिए, का मुख्य स्रोत कौन सा है? वाहन एवं कारखानों द्वारा जनित धुआं। मृदा में पाए जाने वाले जीवाणु व कवक क्या कहलाती हैं? अपघटक कही जाती हैं। संकटग्रस्त पादप व जंतुओं की सारणी किस पुस्तक में प्रकाशित की गई है? जो संकटग्रस्त पादप और जंतुओं की सारणी प्रकाशित होती है रेड डाटा बुक में। अत्यधिक चरण का परिणाम है मृदा अपरदन। चट्टानों पर उगने वाले पादप क्या कहलाती हैं? लिथोफाइट कहा जाता है उन्हें। पारिस्थितिक तंत्र में अनेक खाद्य श्रृंखलाएं मिलकर बनाती हैं, क्या बनाती हैं? खाद्य जाल बनाती हैं। पारिस्थितिक तंत्र में ऊर्जा का प्रमुख स्रोत कौन सा है? सूर्य। पारिस्थितिक तंत्र में हरे पादप क्या कहलाते हैं? हरे पादप को कहा जाता है उत्पादक। प्राथमिक अनुकरण में अग्रणी पौधे मिलते हैं मॉस व लाइकेन। EIA का वृद्ध रूप क्या है? Environment impact assessment.
मलेरिया का वाहक कौन सा है? प्लाज्मोडियम। किस वैज्ञानिक को भारतीय पारिस्थितिक का पिता कहते हैं? तो आर मिश्रा को जो है भारतीय पारिस्थितिक का पिता कहा जाता है। केजरी का मुख्यालय कहाँ पर है? तो ये है जोधपुर में। ठीक है। निम्न जाति में से कौन सी जाति संकटाग्रस्त है? तो चीता जो है वो संकटाग्रस्त है। प्रकाश संश्लेषण क्रिया में कौन सी गैस वातावरण से ली जाती है? तो CO2 यानी कि कार्बन डाइऑक्साइड ली जाती है वातावरण से। रणथंभौर राष्ट्रीय मार्ग कहाँ पर है? राजस्थान में। कौन सी बीमारी वंशानुगत नहीं है? तो वो है एड्स। रतौंधी, हीमोफीलिया, वर्णांत ये क्या है? वंशानुगत बीमारी है, एड्स नहीं है। सीएनजी का पूरा नाम क्या है? कंप्रेस्ड नेचुरल गैस। ठीक है। एलपीजी का पूछ सकते हैं, लिक्विड वाइट पेट्रोलियम गैस। दिल्ली में बसों द्वारा प्राय कौन सा ईंधन उपयोग में लाया जाता है? तो सीएनजी। जल संरक्षण किया जा सकता है अपशिष्ट जल के शुद्धिकरण में पुनः प्रयोग द्वारा, जल संचयन के द्वारा, जल के सीमित दोहन के द्वारा। ठीक है, जल को बचाया जा सकता है। मरुस्थलीकरण किसके द्वारा रोका जा सकता है? तो वृक्षारोपण के द्वारा मरुस्थलीकरण रोका जा सकता है। सबसे शुद्ध जल है, सबसे शुद्ध जल कौन सा है? वृषा का जल। अम्लीय मृदा का पीएच होता है छः, ठीक है, क्योंकि सेवन से कम जो होता है वो कितना होता है? अम्ल होता है, और सेवन से ऊपर जो जाता है वो होता है क्षार। तो यहाँ पे सिर्फ छः ही है, सात से कम, तो अम्लीय मृदा कौन सी होगी? छः वाली। श्वास संबंधी रोग मुख्यतः किस प्रदूषण के कारण होते हैं? तो वायु प्रदूषण के कारण। निम्न में से कौन सा स्वपोषी है? स्वपोषी मीन्स जो अपना भोजन स्वयं बनाता है। तो अपना भोजन स्वयं कौन बनाता है? आ, पेड़ पौधे, घास, तो घास जो है वो स्वपोषी है। राजस्थान का संकटाग्रस्त पक्षी कौन सा है? गोडावन। पृथ्वी के तापमान में CO2 के द्वारा वृद्धि क्या कहलाती है? ग्रीन हाउस प्रभाव। जेट प्लेन से निकलने वाला प्रदूषक कौन सा है? एरोसेल। निम्नलिखित में से कौन सा जलीय पारिस्थितिक तंत्र से संबंधित नहीं है? तो वो है चूहा। ठीक है। शुद्ध जलीय स्रोतों का अध्ययन क्या कहलाता है? लिम्नोलॉजी। ऊर्जा के पिरामिड होते हैं इकोलॉजिकल पिरामिड। ब्लूम पाया जाता है, तो ब्लूम पाया जाता है यूट्रोपिक झील में। लाइके, लाइकेन किसका संकेतांक है? तो ये है वायु प्रदूषण का। वायु प्रदूषण का प्रभाव अधिकतर किस पर पाया जाता है? तो ये पाया जाता है पत्तियों पर। नाइट्रोजन युक्त उर्वरक के अधिक उपयोग से कौन सी बीमारी हो जाती है? नीली बेबी। ठीक है। विश्व जनसंख्या दिवस मनाया जाता है ग्यारह जुलाई को। पेरियार राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर है? ये है केरल में। भारत में वन्य जीव संरक्षण कानून ये बहुत बार पढ़ चुके हैं हम 1972 में। पारिस्थितिक तंत्र में ऊर्जा का मुख्य स्रोत कौन सा है? सूर्य का प्रकाश जो है वो ऊर्जा का सबसे बड़ा या ऊर्जा का मुख्य स्रोत है। सजीवों में वातावरण के मध्य अंतर संबंधों के अध्ययन को क्या कहा जाता है? इकोलॉजी। मृदा का ओए स्तर बना होता है डफ। एड्स है, फुल फॉर्म में क्या है इसकी? एक्वायर्ड इम्यूनो डेफिशिएंसी सिंड्रोम। सूर्य की पराबैंगनी किरणों से सुरक्षा प्राप्त होती है।
किससे के द्वारा? ओ थ्री यानी कि ओजोन के द्वारा, ठीक है, ओजोन गैस के द्वारा। वायुमंडल में सी ओ टू की मात्रा होती है, कार्बन डाइऑक्साइड की होती है zero point zero zero three, तो यहाँ पे हो जाएगा zero point zero zero three four percent, ठीक है। अम्ल वर्षा के कारण कौन से हैं? S O two and N O two. Legume पादपों की जड़ों में कौन से जीवाणु पाए जाते हैं? राइजोबियम। पेट्रोलियम के न्यूनीकरण के लिए जो जीवाणु जिम्मेदार हैं वो है स्यूडोमोनास प्यूटिडा। भारत का राष्ट्रीय पशु कौन सा है? बाघ। सरिस्का राष्ट्रीय पार्क कहाँ पर है? ये अलवर में है, ठीक है, राजस्थान में। कौन वायु प्रदूषक नहीं है? तो वायु प्रदूषक जो नहीं है वो है C O two, S O two, C U, तो वायु प्रदूषक एच टू नहीं है, हाइड्रोजन, ठीक है। ताजमहल को किसके प्रदूषण से क्षति हो रही है? तो एस ओ टू के, यानी कि सल्फर डाइऑक्साइड की वजह से। एंडेमिक पादप हैं, क्षेत्र विशेष में पाए जाते हैं ये। वह पादप समुदाय जो किसी स्थान पर अनुक्रमण प्रारंभ करता है क्या कहलाता है? पुरोगामी समुदाय। सबसे हानिकारक वायु प्रदूषक है सी ओ टू। कौन सर्वहारी है? ठीक है, इसमें सर्वहारी कौन सा है? मनुष्य। कौन जलीय प्रदूषण के लिए महत्वपूर्ण है? तो जलीय प्रदूषण के लिए महत्वपूर्ण है वाहित मल। जल प्रदूषण को इंगित किसने किया? ई कोलाई ने। निम्न में से कौन सी पारिस्थितिक आवास आधारित है? घास स्थल पारिस्थितिक। फ्लोरा शब्द का प्रयोग करते हैं सभी प्रकार के पौधों के लिए। निम्न में से द्वितीयक उपभोक्ता कौन सा है? तो मेंढक और बिल्ली जो है वो क्या है? द्वितीय उपभोक्ता हैं। राजस्थान में किस जिले में सीता माता वन्य जीव अभ्यारण्य है? तो ये है चित्तौड़गढ़ में। अम्ल वर्षा जिन प्रदूषकों के कारण होती है? नाइट्रोजन और सल्फर के ऑक्साइड के कारण। पोटेशियम परमैंगनेट की थोड़ी मात्रा डालने पर वह उसे शुद्ध कर सकता है सूक्ष्म जीवों को मारकर। निम्न में से कौन सी विधि अकार्बनिक अपशिष्ट के निस्तारण में सर्वश्रेष्ठ है? तो कृमि, कृषि कंपोस्ट बनाना। पदार्थों का कौन सा समूह जैव निम्नीकरण नहीं है? तो जैव निम्नीकरण जो नहीं है वो है पारा, स्टील का चम्मच और पॉलीथीन, ये जैव निम्नीकरण नहीं है। बाकी है देखिए कागज, सूती का कपड़ा, टिन, फल, सब्जियों की छिलके, एल्यूमिनियम के पन्नी, मृत जंतु, टमाटर, ये क्या है? जैव निम्नीकरण है, ठीक। ग्रीन डाटा बुक में क्या होता है? उन दुर्लभ पादपों की सूची जो वानस्पतिक उद्यानों में उगाए जाते हैं। वन अनुसंधान संस्थान या कि यानी कि एफ आर आई कहाँ अवस्थित है? ये है देहरादून में। निम्न में से कौन सी जाति संकटग्रस्त है? तो नर बारहसिंगा, एशियाई गधा, गोडावन व बारहसिंगा, ये तीनों ही क्या है? संकटग्रस्त जातियां हैं। चंडीगढ़ के रॉक गार्डन में है अपशिष्ट पदार्थों से बनी सुंदर संरचनाएं। यूएनईपी का वरहित रूप क्या है? यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम में।
ठीक है, वन विनाश का मुख्य कारण क्या कौन सा है? कृषि, लकड़ी व ईंधन का उपयोग और निर्माण कार्य। ऊर्जा का मुख्य नवीकरणीय स्रोत कौन सा है? सूर्य। पर्यावरण का सह संबंध जिस विषय से होता है वह है इतिहास, समाजशास्त्र और वनस्पति, तीनों ही। घरेलू गैस सिलेंडर में क्या होता है? द्रव पेट्रोलियम गैस होती है। ठीक है, यानी कि एलपीजी जो होती है वही लिक्विड पेट्रोलियम गैस। उद्योग अपशिष्ट का कारण क्या है? वायु प्रदूषण होता है, जल प्रदूषण होता है और मृदा प्रदूषण को होता है उद्योग से। उद्योग का जो अपशिष्ट होता है, कचरा जो होता है। भारत में तांबे का सर्वाधिक उत्पादन कहाँ पर होता है? मध्य प्रदेश में। कौन सी हरित गृह प्रभाव गैस नहीं है? तो वो है एच टू। ठीक है, निम्न में से कौन सा ऊर्जा का स्रोत प्रदूषण नहीं फैलाता है? तो वो है सौर ऊर्जा, जो प्रदूषण नहीं फैलाता है। भारत की प्रथम जल विद्युत परियोजना का निर्माण किस नदी पर किया गया? गंगा नदी पर। इकोलॉजिकल पिरामिड कितने प्रकार के होते हैं? तीन तरह के होते हैं। ओजोन परत लाभदायक है क्योंकि यह पराबैंगनी किरणों का प्रवेश रोकती है। पारिस्थितिक तंत्र के दो घटक हैं। पारिस्थितिक तंत्र के दो घटक हैं, जैविक और अजैविक। घास स्थल में संख्या का पिरामिड कैसा होता है? हमेशा सीधा होता है। ऐसा संबंध जिसमें एक जीव का लाभ हो दूसरे को हानि हो, इसे क्या कहते हैं? परजीविता। चार्ल्स एल्टन ने प्रस्तावित किया पारिस्थितिक पिरामिड को। पश्चिमी राजस्थान का संकटग्रस्त प्राणी कौन सा है? गोडावन। सहवासी कुल के जीवों के स्थान पर नई जातियां स्थापित होना क्या कहलाता है? पारिस्थितिकीय अनुक्रमण। आईबीपी का वृहत रूप क्या है? International biological programme. अगला देखिए, राजस्थान में मृदा लवणीयता का मुख्य कारण कौन सा है? कुओं में जल स्तर का कम होना। अनवीकरणीय ऊर्जा स्रोत कौन से हैं? कोयला, प्राकृतिक गैस, पेट्रोलियम क्या है? अनवीकरणीय ऊर्जा स्रोत हैं। आकार में सबसे बड़ा कौन है? तो सबसे बड़ा है जीवाणु। कोयला, पेट्रोलियम एवं प्राकृतिक गैस किस प्रकार के ईंधन होते हैं? ये होते हैं जीवाश्म ईंधन। पादपों के लिए कौन सी मृदा सबसे उपयुक्त होती है? तो दोमट मृदा जो है वो सबसे उपयुक्त होती है। भूकंप की तीव्रता को मापने का पैमाना कौन सा है? रिक्टर पैमाना। मुख्य प्रदूषण जो ओजोन परत को नष्ट करता है तो वो है वायु प्रदूषण से ओजोन परत मुख्यतः नष्ट होती है। वातावरणीय प्रदूषण कार्बन मोनोऑक्साइड सीओ। संसार का सर्वाधिक प्रदूषित शहर कौन सा है? टोक्यो। स्वचालित वाहनों से निकलने वाला मुख्य हानिकारक धातु प्रदूषक कौन सा है? ये है सीसा। किस स्तर पर ध्वनि शोर प्रदूषण हो जाता है? तो वो 80 डेसिबल से ऊपर। अत्यधिक चारण का परिणाम क्या है? मृदा अपरदन। बीओडी क्या है? Biological oxygen demand. NO2 व SO2 किसके मुख्य प्रदूषक हैं? तो ये हैं वायु के। पादप व जंतुओं के संरक्षण हेतु संगठन कौन सा है? IUCN।
हरित गृह प्रभाव का कारण क्या है? CO2 यानी कि कार्बन डाइऑक्साइड। ओजोन स्तर के नष्ट होने का कारण क्लोरोफ्लोरोकार्बन। मृदा में पाए जाने वाले जीवाणु व कवक है, अपघटक होते हैं ये। इकोसिस्टम शब्द किसने दिया था? टेंसले ने दिया था। राष्ट्रीय उद्यानों में संरक्षण प्रदान किया जाता है पादप व प्राण प्राणी जातियों को। ध्वनि प्रदूषण के नापने की इकाई क्या है? डेसिबल। अम्लीय वर्षा उन क्षेत्रों में होती है जहां बड़े कारखाने होते हैं, वह SO2 से वातावरण प्रदूषित हो जाता है। मृदा संरक्षण है मृदा की हानि के विरुद्ध रक्षा सुरक्षा। ध्वनि प्रदूषण को नियंत्रित किया जा सकता है लाउड स्पीकरों के उपयोग पर प्रतिबंध द्वारा, ट्रैफिक कंट्रोल द्वारा और ध्वनि रोधक वाहनों द्वारा। तालाब में संख्या का पिरामिड कैसा होता है? तालाब में संख्या का पिरामिड होता है उल्टा। अधिकतम स्थायी पारिस्थितिक तंत्र है महासागर। स्यूडोमोनास जीवाणु संबंधित है नाइट्रोजन चक्र से। प्राथमिक अनुकरण में अग्रिम पौधे मिलते हैं मॉस व लाइकेन। पारिस्थितिक पिरामिड का शीर्ष बनाते हैं मांसाहारी। कार्बन चक्र में जीवाणुओं की भूमिका है कार्बनिक यौगिकों को तोड़ने में। जैव विविधता के खतरे का कारण है वन्य जीवों का शिकार, आवासों का विनाश और वन विनाश, तीनों ही जो है वो जैव विविधता के खतरे हैं। वन्य जीव सुरक्षा नियम लागू हुआ था 9 सितंबर 1972 को। शरबती व सोनारा किसमें है? गेहूं की। सर्वाधिक जनसंख्या वाला देश कौन सा है? चीन, और फिर सेकंड नंबर पर है भारत। अलवर राजस्थान में राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? सरिस्का राष्ट्रीय उद्यान। कार्बेट कहाँ पर है? कार्बेट जो है वो है वहां पर उत्तरांचल में, सॉरी, ठीक है। सुंदरबन राष्ट्रीय उद्यान संबंधित है बाघ परियोजना से, कहाँ पर है ये? पश्चिम बंगाल में। निम्न में से किस भारतीय नेता मंत्री ने स्टॉकहोम में 1972 में मानव पर्यावरण पर अंतर्राष्ट्रीय गोष्ठी में भाग लिया था? तो श्रीमती इंदिरा गांधी ने। श्रीमती वी मथाई को नोबेल पुरस्कार दिया गया पर्यावरण संरक्षण में उत्कृष्ट कार्य के लिए। वायु प्रदूषण मुख्यतः प्रभावित करता है पर्ण, ठीक है। भारत में पर्यावरण संरक्षण अधिनियम पारित हुआ था 1986 में। यदि पृथ्वी के वातावरण में CO2 नहीं हो तो क्या होगा? तापमान घटेगा। पादप किन के द्वारा जैव ईंधन प्राप्त करता है? जेट्रोफा के द्वारा। भारत में सर्वाधिक वर्षा रिकॉर्ड की जाती है चेरापूंजी में। राजस्थान में संरक्षित जीव किसे घोषित किया गया है? चिंकारा, रेगिस्तान बिल्ली और बाघ तीनों को ही संरक्षित जीव घोषित किया गया है। लैंड ऑफ टाइगर किस राष्ट्रीय उद्यान को कहा जाता है? रणथंभौर राष्ट्रीय उद्यान को। एड्स का कारण है वायरस। जैविक आधार पर मनुष्य क्या कहलाता है? होमो सेपियंस कहा जाता है मनुष्य को। W W F World Wildlife Fund for Nature. शेर क्या है? शेर एक द्वितीयक उपभोक्ता है। मलेरिया पैरासाइट की खोज करने वाले वैज्ञानिक है सर रोनाल्ड रॉस। कोलेरा रोग का कारण क्या है? Vibrio cholerae.
वायु जनित रोग कौन सा है? अस्थमा। पानी जनित रोग है एम्बियासिस, अमीबियासिस जो है वो पानी जनित रोग है। समुद्री राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर है? मुंबई में है ये। मिनी माता रोग किसके द्वारा होता है? पारे के द्वारा। सुंदरवन राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर है? पश्चिम बंगाल में है। जल और मृदा प्रदूषण का मुख्य स्रोत क्या है? कृषि व उद्योग, तापीय शक्ति गृह और खनन क्या है? जल और मृदा प्रदूषण के मुख्य स्रोत हैं। वायुमंडल के किस परत में ओजोन परत पाई जाती है? समताप मंडल यानी कि स्ट्रेटोस्फीयर में। इकोलॉजी यानी पारिस्थितिकी को परिभाषित किया था ई हैकल ने। सन 2001 में भूकंप प्रभावित राज्य था गुजरात। मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल किससे संबंधित है? ओजोन परत के बचाव से है। आईसीएआर का वृत्त रूप क्या है? Indian Council of Agriculture Research. जलोदभिद पौधों में अविकसित होता है तो जलोदभिद पौध, सॉरी एक मिनट, जलोदभिद पौधों में अविकसित होता है जड़। लास्ट क्वेश्चन देखिए, मरुद्भिद पौधों में पत्तियों की सतह चमकदार क्यों होती है? प्रकाश के कम अवशोषण हेतु। ओके, तो ये थे ईवीएस से related important 300 plus questions. Thank you so much.